हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल पूड़ियाँ। यह स्पेशल इसलिए है क्योंकि हमने इसे बथुआ और चने दाल से बना के तैयार किया है। यह बहुत ही खस्ता करारी, बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। आप चने दाल और बथुआ से दाल बना के बहुत बार खाए होंगे, आपको पसंद भी आया होगा। लेकिन इस तरीके से अगर जो बथुआ और चने दाल की पूड़ियाँ एक बार खा लिए तो आपके मुंह से पहले ही बाइट में यही निकलेगा कि सच में यार इसका टेस्ट बहुत ही औसम है। तो चलिए इसे बना लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले जो हमें काम करना है वो चने दाल को अच्छे से भिगो देना है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ टू थर्ड कप chana dal लिया है जिसको बीन के साफ़ कर लिया है। तो अब हम इसको भिगो देंगे। तो भिगोने के लिए आप ओवरनाइट भी भिगो सकते हैं या दो घंटे के लिए गुनगुने पानी में इसको भिगो के रखेंगे तो भी ये फूल जाएगा। मैंने दो घंटे के लिए इसको भिगो दिया था। आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से फूल गया है। तो अब हम इसका पानी ड्रेन आउट कर लिए हैं और अब चलते हैं गैस की तरफ, इसे बना लेते हैं। तो गैस पे पैन चढ़ा लेना है। इसमें बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक चम्मच हम तेल डालेंगे। तो मैंने यहाँ सरसों का तेल यूज किया है, आप चाहें तो रिफाइंड तेल भी यूज कर सकते हैं। और आधा चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। जब ये चटक जाएगा तब हम इसमें ये chana dal डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तो अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। हल्दी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी भी हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, दो से तीन चम्मच पानी डाल देंगे और फ्लेम को एकदम लो कर देना है। और पहले अच्छे से चने दाल, पानी, हल्दी सबको एक साथ मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें इससे ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे और इसको ढक के हम पका लेते हैं। जब तक हमारा chana dal पक रहा है तब तक हम बथुआ की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम बथुआ ले लिया है, यानी एक पाव लिया है और इसके जड़ों को निकाल के बथुआ को अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी डंठल है, कोई दिक्कत नहीं, ये बहुत सॉफ्ट डंठल है, तब हमने इसको काट लिया है। तो आप देख सकते हैं बहुत बारीक नहीं मैंने काटा है, रफली इसको काटा है। आप चाहे तो बहुत बारीक भी काट सकते हैं। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ दाल भी हमारी बहुत अच्छे से कुक हो गई है। ये रेसिपी बहुत जल्दी फटाफट बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। खाने में इतना टेस्टी कि आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। एक बार बनाएंगे तो हफ्ते में चार बार तो इसे ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ देखिए दाल अच्छे से एकदम कुक हो चुकी है, एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। इसको हाथों पे जब मसलेंगे बहुत अच्छे से ये आ, मसल जाएगी। तो इसे हम अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देते हैं। तो जब ये ठंडा हो जाएगा फिर हम आग इसको पीस लेंगे। तो अब फिर से गैस के पर हमने वही पैन चढ़ा लिया है जिसमें दाल को भूना था। इसमें आधा चम्मच हमने तेल डाला है। इसमें डाल देंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसको थोड़ा सा भूनेंगे।
बस इसका कच्चापन निकल जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच साबुत जीरा। इसको भी थोड़ा सा भूनना है, बिल्कुल जलाना नहीं है। तो अब हम डाल देंगे इसमें जो हमने bathua को काट के रखा था, इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हमें यहाँ इसको ढकना नहीं है, ऐसे खुले में ही bathua को पकाना है जिससे इसका पानी पूरी तरह सूख जाएगा। तो आप देख सकते हैं bathua बिल्कुल सॉफ्ट हो गया, पानी भी सूख गया। तो अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और ठंडा होने देते हैं। तब तक आटा हम तैयार कर लेते हैं। तो हमने यहाँ दो कप गेहूँ का आटा ले लिया है। आप चाहें तो एक कप गेहूँ का आटा और एक कप मैदा ले सकते हैं। स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे, आधा चम्मच अजवाइन क्रश करके डाल देंगे और एक चम्मच इसमें हम रिफाइंड तेल डाल देंगे। इसका मोयन तैयार कर लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसमें तेल नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालेंगे जिससे हमारी ये जो पूड़ियाँ हैं खस्ता बनेगी। तो अब हम इसका डो तैयार कर लेते हैं। तो हमने नॉर्मल पानी ले लिया है और इसका डो एकदम सॉफ्ट बना के तैयार करना फ्रेंड्स, बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा आटा तो हमारी पूड़ियाँ बिल्कुल नहीं फटेंगी। तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हमने डो बना के तैयार कर लिया है। और अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के ऊपर से चिकना कर देंगे और इसको ढक के अब रेस्ट पर रख देते हैं 10 से 15 मिनट तक। फिर हम अब ले लेते हैं bathua. तो bathua हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है, इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ा सा दो से तीन पिंच हींग ऐड कर देंगे और यहाँ हमने हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को दरदरा कूट के डाला है। इससे बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आता है। आप हींग और ये चीज़ें ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बन के तैयार होती है। और मैंने फ्रेंड्स दाल ठंडा होने के बाद पीस लिया था, इसको भी इसमें डाल देंगे। स्वादानुसार अब नमक ऐड कर देंगे और आधा चम्मच हमने यहाँ पराठा मसाला ले लिया है, इसको भी ऐड कर देंगे। अब हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि ये देखने में भी आपको लग रहा है कि बहुत खिला खिला ये हमारा फीलिंग बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल चिपचिपा नहीं बनता है। ये देखिए, तो इस तरीके से आप फीलिंग तैयार करेंगे तो बिल्कुल चिपचिपापन इसमें नहीं रहेगा, एकदम खिला खिला ये बन के तैयार होगा। तो अब आटा हम देख लेते हैं। तो आटा भी हमारा बहुत अच्छे से अब सेट हो चुका है। इसमें से अब हम पूड़ी के बराबर लोई निकालेंगे। और फ्रेंड्स अभी मैं तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना ये लचीला हमारा आटा बना है, बिल्कुल नहीं टूट रहा है। ये देखिए, तो इस तरीके से आप डो तैयार करेंगे तो बिल्कुल पूड़ियाँ फटने वाली नहीं है। आप जितना भी फीलिंग इसमें भर लीजिए। इसको हम थोड़ा सा हाथों से गोल करते हुए फ्लैट कर लेंगे और इसको कटोरी नुमा ऐसे बना लेंगे।
कटोरी जब हम बना लेंगे तो अब हम इसमें फिल करेंगे अपना ये जो फिलिंग तैयार किया है। तो अब इसमें एक चम्मच भर के हम फिलिंग फिल कर देंगे। फ्रेंड्स, आप अगर जो पराठा बनाते हैं तो दो चम्मच फिलिंग डालते हैं, ये पूड़ी है तो इसमें एक चम्मच फिलिंग एनफ है। इसके मुंह को ऐसे कवर कर देंगे और इसको गोल गोल घुमाते हुए इसमें ये आटे को ऐसे दबा देंगे। अब हम थोड़ा सा सूखे आटे की डस्टिंग कर लेंगे और इसको पूड़ी के बराबर बेल के तैयार कर लेंगे। पहले इसको हाथों से थोड़ा सा हम दबा लेंगे, फिर बेलन से बहुत हल्के हाथों से इसको बेल के तैयार करना है और बिल्कुल ये फटेंगी नहीं। आप देख सकते हैं कि बहुत स्मूथली इस पूड़ी को हम बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी पूड़ी ये बन के तैयार हो गई है। तो इसी तरीके से हम सारे पूड़ियों को पहले बना के रख लेते हैं। ये देखिए, कहीं से भी नहीं फटेगी, बिल्कुल परफेक्ट पूड़ी बन के ये तैयार होगी। तो अब हमने सारे पूड़ियों को बना के तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ, इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पर तेल पहले से ही रख लिया था, गर्म हो चुका है। बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं करना है, नहीं तो पूड़ियाँ ऊपर से फटाफट जल जाएंगी और क्रिस्पी नहीं बनेंगी, करारी नहीं बनेंगी। तो बहुत ज़्यादा तेल को गर्म नहीं करना है, हल्के गर्म तेल में ही पूड़ियों को डालते हुए ऐसे दबाते हुए हम फुला लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी ये फूल के तैयार हो गई है, बिल्कुल गुब्बारे जैसे फूल के एकदम टाइट हो गई है। तो इसको आपको जितना करारा करना है उतना आप इसको करारी कर सकते हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो फ्रेंड्स, एक और मैं आपको तल के दिखाती हूँ कि ये बहुत ही शानदार फुली फुली बहुत ही टेस्टी पूड़ियाँ बनके तैयार होती हैं। विंटर में इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, क्योंकि बथुआ और चने की दाल से हम दाल तो बहुत बनाते हैं, लेकिन एक बार पूड़ी बना के देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। जिस तरीके से मैंने इस वीडियो में बना के दिखाया है इसी तरीके से आप बनाइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये गर्मा गर्म chana dal और बथुआ की पूड़ी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी। आप इसे चटनी के साथ या आलू की सब्जी के साथ, पनीर के साथ, जिसके साथ भी आप खाना चाहें, बहुत ही परफेक्ट जाती है। तो मैंने यहाँ हरी चटनी बना के तैयार कर लिया है। तो इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कितना फूली फूली और करारी बन के तैयार होती हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं फीलिंग भी आपको दिखाती हूँ ये अंदर से बहुत ही बढ़िया फील और फूली हुई बनती हैं। हींग का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है। बथुआ और हींग जब एक साथ मिलते हैं तो अमेजिंग टेस्ट होता है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही फूली फूली बनी है, बिल्कुल खस्ता ये पूड़ियाँ बनती हैं। तो फ्रेंड्स, पूड़ी की ये रेसिपी अगर जो आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेशन में ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि वो भी इस सर्दी में इस तरीके की पूड़ी ज़रूर बना के खाएं। खाने में टेस्टी होने के साथ साथ ये बहुत हेल्दी भी होता है। तो फ्रेंड्स, अगर जो ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री हरि।